सीधे आपको लेकर चलते हैं एक बार फिर से अखिलेश के पास।
जी बिल्कुल रोमाना, देखिए जब दर्शकों के बीच हम पहुंचते हैं, लोगों के बीच पहुंचते हैं, उनसे कई सवाल हम पूछते हैं, तो सवालों का जो जवाब होता है वो बहुत कुछ बता देता है कि अभी जनता क्या सोच रही है। हमने कुछ और सवाल भी पूछे, एक एक करके वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। कांग्रेस को किसके चेहरे पर चुनाव लड़ना चाहिए, जब यह सवाल पूछा गया, अशोक गहलोत कहने वाले इकतालीस प्रतिशत लोग सबसे ज्यादा, पायलट कहने वाले तीस प्रतिशत लोग, दोनों नहीं ऐसा भी कहने वाले तेईस प्रतिशत लोग हमें मिले, पता नहीं जवाब देने वाले छह प्रतिशत मिले, लेकिन अशोक गहलोत आप देखेंगे कि इस पायदान में सबसे ऊपर है। फिर अगला सवाल अब आपके सामने है, इस ओपिनियन पोल में कई सवाल थे, उसी से जुड़ा अगला सवाल। सवाल हमने ये पूछा कि गहलोत पायलट के बीच समझौता कांग्रेस के लिए मास्टर स्ट्रोक, ये सवाल था। हां कहने वाले पैंतालीस प्रतिशत लोग, नहीं कहने वाले पैंतीस प्रतिशत लोग, यानी मास्टर स्ट्रोक मानने वाले ज्यादातर लोग हैं। पैंतालीस फीसद लोगों ने हां में जवाब दिया है जब यह सवाल पूछा गया उसका जवाब। अगला सवाल अब आपके सामने, एक और सवाल जो आपको आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं इस ओपिनियन पोल में, इस राय शुमारी में जो हमने पूछा कि पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर की स्कीम से कांग्रेस को फायदा, सवाल यह था, जवाब मिला हां, ऐसा कहने वाले पचास प्रतिशत लोग मिले हैं, यानी लगभग आधे लोग इस राय शुमारी में जो लोग शामिल हुए वो कह रहे थे कि पांच सौ रुपए वाली जो स्कीम है गैस की उसका कांग्रेस को फायदा मिल सकता है। इसके बाद सवाल हमने एक और पूछा, सवाल आपके सामने है, सवाल यह था लोक लुभावन स्कीम से क्या कांग्रेस ने चुनावी माहौल अपने पक्ष में किया है? छियालीस प्रतिशत लोगों ने हां में जवाब दिया है, जबकि नहीं कहने वाले पैंतालीस प्रतिशत लोग, यानी यहां पर कोई ज्यादा फासला नहीं है, सिर्फ एक फीसद का फासला यह नजर आता है। रोमाना।
तो ये बेहद महत्वपूर्ण सवाल थे और इनके जवाबों से अब राजस्थान में खासतौर से कांग्रेस को लेकर तस्वीर इस रूप में साफ होती हुई नजर आ रही है कि साहब चेहरा कांग्रेस में किसका पसंद आ रहा है, अशोक गहलोत का पसंद आ रहा है, किसके चेहरे पर चुनाव लड़ना चाहिए, इकतालीस फीसदी गहलोत के चेहरे पर मोहर लगा रहे हैं। और साथ ही साथ जिस तरीके से वो सामाजिक सुरक्षा को लेकर योजनाएं कांग्रेस सरकार, गहलोत सरकार की तरफ से चलाई जा रही है, राखी जी ये तो कहीं ना कहीं चुनाव का नैरेटिव बदलने वाली हो सकती है, क्योंकि पचास फीसदी कह रहे हैं हाँ इसका चुनाव पर फर्क पड़ेगा, कांग्रेस को फायदा मिलेगा। राखी जी।
देखिए रोमाना जी, बात यह है कि मुख्यमंत्री जी पहली बार तो मुख्यमंत्री है नहीं राजस्थान के, दो बार वो मुख्यमंत्री रहे। उनके पहले कार्यकाल जब दो हज़ार तीन के बाद में हमने देखा कि किस तरह से कांग्रेस पार्टी छप्पन सीटों पे आके टिकी। दो हज़ार तेरह में जब उनकी मुख्यमंत्री काल के बाद में इलेक्शन हुए तो इक्कीस सीटों पर आकर के कांग्रेस पार्टी आई।
हम्म
कारण ये है कि योजनाएं बहुत सारी अनाउंस होती हैं लेकिन ग्राउंड लेवल पे उनका क्रियान्वयन नहीं होता।
हम्म
आप अभी कह रही थी, अभी एक सवाल भी था कि लोगों ने ये बात मानी कि इन योजनाओं से फायदा होगा, लेकिन मुझे ये लगता है कि अभी बहुत जल्दी है, क्योंकि योजनाएं आपने देखा कि महंगाई राहत कैंप तो अभी स्टार्ट किया, इतनी ही हितैषी होती जनता की तो बहुत पहले ये चीज स्टार्ट होनी थी। और जब दो महीने बाद हम देखेंगे कि ग्राउंड पे कुछ भी नहीं होगा तो जनता समझ जाएगी कि ये वैसे ही मुख्यमंत्री है जो पिछली बार छप्पन पे इक्कीस पे आए थे, इसलिए होना जाना कभी इनकी गवर्नेंस को जनता ने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया।
चलिए ठीक है, ठीक है, उसका फैसला चुनाव में होगा, लेकिन फिलहाल सर्वे के आंकड़ों में फायदा मिलता हुआ जरूर नजर आ रहा है। यहां पर जल्दी से एक रिएक्शन लेते हैं हम, सेतिया साहब का रुख करेंगे। सेतिया साहब, महत्वपूर्ण बात जो कल बनी हुई थी कांग्रेस की लड़ाई का मुद्दा गहलोत और सचिन पायलट के बीच, वो सुलझा तो मास्टर स्ट्रोक।
नहीं, मैं नहीं कह सकता कि ये सुलझा है, सुलझा बिल्कुल नहीं है, सिर्फ शांत हुआ है, सिर्फ उसको जो है एक समय के लिए ब्रेक दिया गया है।
हम्म हम्म चुनाव तक हो गया है ना शांत,
लेकिन इस, इस एक चीज देखिए, इसके बावजूद जिस प्रकार क्लेम कर रहे थे सचिन पायलट, उनका क्लेम तो इस public opinion में भी गलत साबित हो रहा है, क्योंकि इकतालीस परसेंट लोग कह रहे हैं कि गहलोत और तीस परसेंट कह रहे हैं पायलट।
तीस फीसदी सिर्फ।
और अगर हम भाजपा और कांग्रेस का मुकाबला करें तो वसुंधरा छत्तीस परसेंट पर खड़ी है, जबकि गहलोत जो है तीसरी बार मुख्यमंत्री होने के बावजूद इकतालीस परसेंट पर है।
जी जी हाँ हाँ ले, लेकिन प्रदीप जी, वो जो बीजेपी मौके के तलाश में थी कांग्रेस की कलह को लेकर, उसको तो कांग्रेस ने सुलझा लिया यहां पर, क्योंकि चुनाव तक शायद मामला शांत है।
नहीं, देखिए, ये इस तरह के जो झगड़े होते हैं खासतौर से सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच में जो है, अशोक गहलोत का निश्चित रूप से मानना है कि सचिन पायलट की राजनीति को जहां तक उनका बस चलेगा ख़त्म कर देंगे। तो असली लड़ाई होगी वो टिकट बंटवारे में।
जी
टिकट बंटवारे में क्या होता है किसके साथ, इससे तय होगा कि ये जो समझौता हुआ वो कितना प्रभावी है।
ठीक है सर, उसके लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।